Namaskar Doston, Ayodhya में Ram मंदिर CM Yogi Adityanath समेत कुछ लोगों को बम से उड़ाने की धमकी के मामले में STF की टीम ने दो आरोपियों को पकड़ लिया है। दोस्तों, आरोपी निकले हैं इंटरनेट वाले फर्जी हिंदू, जिनको ना Ram से मतलब है ना Ram मंदिर से, जिनका मकसद सिर्फ एक धर्म विशेष को बदनाम करके अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना और दंगे करवाने का था। दोस्तों, आपको बता दें, कुछ दिन पहले भारतीय किसान मंच एवं भारतीय गौ सेवा परिषद के अध्यक्ष देवेंद्र तिवारी को ईमेल के जरिए कथित तौर पर एक धमकी भरा मेल मिला था। इसमें Ram मंदिर, सीएम योगी और STF चीफ को बम से उड़ाने की धमकी दी गई थी। ये ईमेल जुबैर खान नाम के एक यूजर ने किया था। देवेंद्र तिवारी ने दावा किया था कि ईमेल भेजने वाले ने खुद को पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई का एजेंट बताया था। इसके बारे में ट्वीट करके खुद देवेंद्र ने बताया कि आज दिनांक 27 दिसंबर 2023 को दोपहर दो बजकर सात मिनट पर Uttar pradesh के मुख्यमंत्री माननीय Yogi Adityanath जी, STF के चीफ श्री अमिताभ यश जी एवं मुझे फिर से जुबैर खान नाम के एक व्यक्ति द्वारा जान से मारने का ईमेल प्राप्त हुआ है, जिसको लेकर मैं इस खबर के साथ प्राप्त हुई ईमेल की फोटोकॉपी संलग्न करते हुए शासन एवं प्रशासन से सुरक्षा की विशेष जांच की मांग करता हूं और अगर इस पर संज्ञान नहीं लिया गया तो शायद मैं ये मान लूंगा कि मेरा भी नंबर अब इन गौ समुदाय के जिहादी व्यक्तियों द्वारा ब्लैक लिस्ट में डाल दिया गया है और बहुत जल्द ही मैं भी गौ सेवा के नाम पर शहीद हो सकता हूं। ये देखिए, ये वो स्क्रीनशॉट है दोस्तों। इस ट्वीट के बाद से ही सोशल मीडिया पर मुसलमानों के खिलाफ तमाम ट्वीट्स, अ, लिखे जा रहे थे, खिलाफ काफी सारे बयानबाजियां की जा रही थी। ऐसा दिखाने की कोशिश की जा रही थी कि जैसे मुस्लिम Ram मंदिर बनने से इतने नाराज हैं कि वो कोई बहुत बड़ी साजिश करने की प्लानिंग कर रहे हैं, कोई बड़ी साजिश को अंजाम देने वाले हैं। हालांकि इस ईमेल के बाद पुलिस और बाकी जांच एजेंसियों ने जब इस मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया तो कई सारे बहुत बड़े खुलासे हुए। हैरानी की बात तो ये है कि इन दोनों में से एक भी मुसलमान नहीं निकला। एक आरोपी का नाम ओम प्रकाश मिश्रा और दूसरे आरोपी का नाम है तहर सिंह। ये देखिए, ये हैं वो दोनों आरोपी। हालांकि दोस्तों, इन दोनों ही आरोपियों के मिलने के बाद पूरे खेल के मास्टरमाइंड का भी खुलासा हुआ है। अब आप सोचेंगे कि ये मास्टरमाइंड कौन है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस खेल का मास्टरमाइंड कोई और नहीं बल्कि वही गौरक्षक देवेंद्र तिवारी है जिसने जुबैर खान के नाम से धमकी मिलने का आरोप लगाया था और मुसलमानों को बदनाम करने की साजिश रची थी। आरोपियों के कबूलनामे के अनुसार देवेंद्र तिवारी ने खुद ही यह साजिश रची थी। देवेंद्र ने सुरक्षा पाने और बड़ा नेता बनने के लिए अपने ही कर्मचारियों से धमकी भरा मेल करवाया था। पूछताछ में पता चला है कि देवेंद्र ने अपने सोशल मीडिया हैंडलर ताहर सिंह और पर्सनल सेक्रेटरी ओम प्रकाश से धमकी भरा मेल फर्जी ईमेल आईडी से भिजवाया था। मेल भेजने के लिए उसने दो मोबाइल भी खरीदे थे और दोनों को दे दिए थे।
फिर मेल भेजने के बाद मोबाइल को उसने जला भी दिया था ताकि सबूत जो है वो पूरी तरीके से नष्ट हो जाए। हालांकि इस पूरी साजिश के पीछे दोस्तों देवेंद्र का मकसद कहीं ना कहीं मुसलमानों को बदनाम करना भी था, क्योंकि ये कोई पहली बार नहीं है जब उसने ऐसा कोई खेल रचा हो। अगस्त 2022 में भी उसने दावा किया था कि सलमान सिद्दीकी ने उन्हें और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बम से उड़ाने की धमकी भरा पत्र भेजा है। ऑप इंडिया जैसी जो प्रोपेगेंडा वेबसाइट्स है वो इस पर बाकायदा खबर चला रही थी। ये देखिए, अप्रैल 2023 में भी देवेंद्र ने आरोप लगाया था कि मुस्लिम समुदाय के तीन लोगों ने उसकी मां और बहन के साथ दुष्कर्म किया है और गाय तस्करी के रास्ते में आने पर उन्हें जान से मारने की धमकी भी दी है। ये भी देखिए, नवंबर 2023 में उन्होंने दावा किया कि उन्हें आलम अंसारी खान ने एक और मेल भेजा है जिसमें उन्हें और योगी आदित्यनाथ को धमकी दी गई है। हालांकि अब इस खुलासे के बाद साबित हो गया है कि इनके जितने भी दावे थे ये सभी फर्जी थे और सब कुछ एक साजिश के तहत किया गया था। फिलहाल साजिशकर्ता देवेंद्र की तलाश जारी है, लेकिन सोचिए आरोपी ओम प्रकाश मिश्रा और ताहर सिंह की बजाय अगर कोई मुसलमान होता तो अभी तक गोदी मीडिया, bjp IT cell और स्वघोषित हिंदूवादी संगठन कितना कोहराम मचा रहे होते। शर्म की बात देखिए, इन दोनों अभियुक्तों ने दो मुसलमानों के नाम से ईमेल आईडी बनाकर आईएसआई कनेक्शन दिखाने की कोशिश की, लेकिन असली आरोप तो खुद देवेंद्र तिवारी ने किया है। इसने समाज में जहर घोलने और नफरत फैलाने का काम किया, खुद ही फर्जी पत्र लिखकर अपने ही सनातन धर्म पर आपत्तिजनक करने वाली टिप्पणियां की, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के लिए अपशब्द लिखे, एक वर्ग की सहानुभूति पाने के लिए खुद को हिंदूवादी और गौरक्षक तक बता दिया और मुसलमानों के प्रति समाज में नफरत फैलाने का काम किया है। ऐसे में अब देखना होगा कि इन पर क्या कार्रवाई होती है, क्या इनके घर पर बुलडोजर जाएगा। आपको क्या लगता है, अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरहीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।